दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं समरसेबल मोटर को लेकर। दोस्तों समरसेबल मोटर में एक ये प्रॉब्लम आती है कि उसके बुश बार बार कट जाते हैं, मतलब महीने या दो महीने में बार बार उसके बुश कट जाते हैं। तो क्या कारण होता है, किस रीजन की वजह से मतलब इसके बुश कट जाते हैं। मेरे पास एक तीन एचपी की मोटर है, मैं इसके बुश आपको बनाकर और इस मतलब इसमें कंप्लीट काम करेंगे, खोलेंगे, फिट करेंगे और बुश बनवाएंगे। पूरा ए टू जेड काम बताऊंगा किस तरीके से होता है और किस तरीके से आपको बदलना चाहिए और क्या-क्या कमियां होती हैं इसमें। मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा क्या-क्या कमियां होती है, किस वजह से ये बुश कट जाते हैं। अगर आप इन बातों को फॉलो करेंगे तो आपकी मोटर के बुश नहीं कटेंगे, एक बार में ही सेट हो जाएंगे, आपको बार-बार खोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है, ध्यान से देखना है। मेरा नाम है समय और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel technical samay। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं वीडियो।
तो फ्रेंड्स मेरे पास ये मोटर है तीन एचपी की और मैं इसमें क्या प्रॉब्लम आ रही थी कि इसमें बार बार इसके बुश कट जाते हैं, महीने या दो महीने में इसके बुश कट जाते हैं, बुश ख़त्म हो जाते हैं। तो इसका हम रीज़न बताएंगे लास्ट में आपको। उससे पहले हम इस मोटर का कंप्लीट आपको खोल कर बताएंगे किस तरीके से आप इसको खोलेंगे और किस तरीके से इसके बुश बनेंगे, कंप्लीट इसका बुश कैसे बनता है, कैसे डलता है, सारी चीज़ बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। आपको ये वीडियो पूरा देखना है, स्किप नहीं करना है। आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आप भी मोटर के बुश बदल पाएंगे आसानी से, और जो इसमें कमी होती है उसको उस पर भी आप ध्यान दें। मैं आपको बताऊंगा इसमें आपको क्या-क्या दिक्कत आती है। तो सबसे पहले आपको पीछे का ढक्कन खोलना है, इसका सारा सामान निकालना है, थर्स प्लेट वगैरह सारी चीज़ चेक करनी है आपको, थर्स वगैरह मतलब ख़राब तो नहीं है। तो ये सारा स्टेप बाय स्टेप खोलें और इसमें पीछे तीन पेज खुलेंगे। उसके बाद इस पर हल्का हल्की चोट मारें, जो इसका ये कवर है, हल्की चोट मारने के बाद मोटर को पकड़ें आगे से और पीछे से इस तरीके से घुमाकर आसानी से ये खुल जाएगी, कोई परेशानी आपको इसमें नहीं आएगी। और जब ये खुल जाएगी तो इसका रोटर हम यहाँ से पीछे की तरफ से बाहर निकाल लेंगे। अब हम यहाँ पर देखते हैं तो इसका ये मतलब ये बुश की जगह जो यहाँ पर है ये कटी हुई है, मतलब इसके बुश कट गए हैं, जिसकी वजह से वाइंडिंग में मैं आपको दिखाता हूँ, अगर आपको नज़र आता है तो मुझे हल्का हल्का सा दिख रहा था, इसकी एक आध सलाट जो है रगड़ लगने से घूम गई है। आप देख सकते हैं, ऐसे दिखाई नहीं देगी, मुझे हल्का सा वो दिखाई दे रहा है ऊपर की तरफ, तो वो सलाट घूम गई है। अगर ये ज़्यादा चलेगी तो इसकी वाइंडिंग भी ख़राब हो सकती है। इसके बाद दूसरा ढक्कन में हमको निकाल लेना है। अब ये ढक्कन आपके निकल गए और वायर अगर आपका कटा हुआ तो इसको सेफ्टी से निकालें। यहाँ पर हल्का सा इसमें कट लगा हुआ है, लास्ट में हम जब इसको फिट करेंगे तो यहाँ पर टेप लगाएंगे। तो इसका ये जो बुश आगे का और पीछे का निकालना है और ये आपको जो इसका रोटर है ये ले लेना है। इसके बाद आप क्या करेंगे, इसके बाद हम इसको खरादी जो लेथ मशीन वाला होता है उसके पास हम लेकर जाएंगे तीनों पार्टों को। अभी हम इन पार्टों को लेकर जाएंगे
रोटर और दोनों आगे पीछे के कवर। तो हल्का सा मतलब इस पर फे, फेस करवाएंगे और उसके हिसाब से हम इसके जो आगे पीछे के कवर हैं उनमें बुश सेट करवाएंगे। तो यहाँ पर हम पहले एक साइज फिक्स ले लेते हैं, जैसे ये साढ़े बाईस और छत्तीस का इसमें बुश हम लाए हैं, उसके हिसाब से हम इसमें सेट करेंगे। और अगर आपका मतलब रोटर का साइज है तो उसके हिसाब से आपको लेथ मशीन वाला जो होता है, खरादी जिसको हम बोलते हैं, ये आपको बुश के साइज दे देंगे, बता देंगे, और आप उसके साइज के हिसाब से मतलब बुश खरीद के ले आएँ जहाँ भी इनका स्पेयर पार्ट मिलता है। और उसके बाद इनको बुश ला कर देंगे तो उसके साइज से ये बुश सेट कर देंगे। और इसमें लगभग ये आपका मतलब तीनों पार्टों का जो ये काम हो रहा है इसका लगभग 300 से 400 रुपये का समथिंग ये चार्ज करते हैं। इसमें रोटर भी आ गया और दोनों बुश ठोक कर और कंप्लीट सेट करके देते हैं। उसके बाद क्या करना होता है, यहाँ पर ये अपने हिसाब से सेट कर देंगे, मतलब रोटर को भी सेट करेंगे और इसके दोनों ढक्कन हैं उनको सेट करेंगे। और उसके बाद आपको बस कुछ नहीं करना होता, फिट करनी होती है। और उससे पहले दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जो खास बात है वो क्या है कि जिसकी वजह से मतलब बार बार बुश ख़राब होते हैं। तो ये बुश ख़राब होने का सबसे एक रीज़न ये भी होता है कि हल्का सा अगर बैंड है रोटर में, हल्का सा अगर बैंड है रोटर में तो उसकी वजह से बुश ख़त्म होगा, बार बार ख़राब होगा। लेकिन यहाँ पर इस मोटर में इसका कोई बैंड वगैरह नहीं था। इसका जो ये कवर है यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये हल्का सा क्रैक था जिसकी वजह से इसमें बुश लूज था, और बुश लूज होने की वजह से वो क्या है कि बार बार एक साइड मतलब रगड़ कर चल रहा था और उसे ख़त्म कर रहा था। यहाँ पर हमने जो ये इसका कवर है आगे वाला, इस पर हमने जहाँ पर क्रैक था वहाँ पर पीतल की वेल्डिंग करवाई है और इसमें पीछे की तरफ हमने पीतल का बुश लगाया, आगे रबड़ का लगाया है। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको एक रबड़ का और एक पीतल का लगाना है। इससे क्या है कि बुश जल्दी से कटता नहीं है। अगर आपने दोनों पीतल के लगाए और तो जल्दी कटेंगे, लेकिन आपने एक रबड़ का और एक पीतल का लगाया तो ये बुश जल्दी से नहीं कटेगा। पानी में मोटर चलती है इसलिए रबड़ का ज़्यादा अच्छा रहता है। एक रबड़ का डालना चाहिए और एक आपको पीतल का डालना चाहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से ये बुश ठुक जाएंगे कवर में और आप यहाँ देख सकते हैं। और दूसरा इधर की साइड ये पीतल का ठुक जाएगा। इनका साइज आप इसके हिसाब से आपको बता देगा खरादी, जो भी मतलब साइज होता है उसके हिसाब से आप इसको ला सकते हैं। और उसके बाद इस मतलब जो ये बुश है इसको भी सेट करके देगा कंप्लीट, आ, म, मतलब मशीन में बांधकर इसको क्या है कि बिल्कुल फिनिशिंग करके देगा साफ्ट के हिसाब से। आप यहाँ देखें किस तरीके से होता है। मैंने आपको इसमें कंप्लीट वीडियो बनाया है, थोड़ा सा लंबा है, ज़्यादा बड़ा नहीं है वीडियो, लगभग 10 से 12 मिनट का है।
इसको सेट कर कर इस पर बिल्कुल फिनिश करके देगा, क्योंकि आपको फिटिंग में एक परसेंट भी दिक्कत नहीं आएगी और बिल्कुल मतलब मोटर फ्री घूमेगी और बुश भी आपका नहीं कटेगा। दोस्तों इसका मेन रीज़न होता है, मैं बता रहा हूँ आपको, हल्का सा बेंड होता है उसकी वजह से बुश कटता है, या फिर आपके मतलब कवर में कोई प्रॉब्लम है या फिटिंग सही नहीं हुई है उसकी वजह से बार बार में वो बुश खाती है मोटर। तो यहाँ पर इसका कवर में हल्का सा प्रॉब्लम है, हल्की सी, तो उसको क्या है कि ये यहाँ पर कट लगा देंगे और जब हम इस मोटर को फिट करेंगे तो बिल्कुल सीधी सेट होगी। आप यहाँ देखें ये हल्का सा फ़र्क था, इन्होंने यहाँ पर कट लगा दिया। उसके बाद जो हमने पीतल का इसमें वेल्ड करवाया था उस पर भी ये हल्का हल्का सा कट लगा देंगे ताकि फिट करने में हमको कोई परेशानी नहीं आए। ये क्रैक था और जिसकी वजह से इसका एक बुश लूज था और लूज बुश होने की वजह से ये बार बार बुश खा रही थी। तो यहाँ पर अब हम क्या है कि इसमें पीतल का माल चढ़वा कर और मतलब बेल्ट करवा कर और इस पर हमने वापस से बुश ठोका है और फिर इसको फिनिश करता है रोटर के हिसाब से, जितना हमने रोटर पे फेस करवाया है उसके हिसाब से इसको फिनिश करेगा और उसमें रेग माल लगा के बिल्कुल न्यू बराबर करके आपको देगा। और आप यहाँ देख सकते हैं इस तरीके से ये कट लगाते हैं मशीन में बांधकर और उसी साइज के हिसाब से लगाते हैं जो साइज हमारे रोटर का है। तो आप यहाँ देखें, यहाँ पर ये चेक करेंगे कि रोटर में कितना टाइट आ रहा है और कितना लूज है। यहाँ पर ये लगा कर देखते हैं, अभी हल्की सा और थोड़ा सा ये हल्का सा कट और लगेगा ज़रा सा, तो इसमें हल्का सा कट और लगाएंगे। जब अभी क्या है टाइट आ रहा है, उसके बाद ये बिल्कुल ज़्यादा लूज नहीं होना चाहिए और ज़्यादा टाइट भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल फिक्स रहना चाहिए, इसमें ज़्यादा गैप ना हो तो, तो बिल्कुल फिक्स रहेगा और आराम से घूमेगा। तो उसके बाद आपको ये दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर ये लगभग इन्होंने जो कट होना था वो कर दिया है, बिल्कुल फिक्स है। अब हम इसके बाद मोटर को फिट करेंगे। मोटर को फिट करेंगे तो सबसे पहले हम पीछे इसकी तरफ यहाँ पर पेपर लगाएंगे और पेपर लगाकर कोई वायर वगैरह टच ना हो और इस पर टेप मार देंगे। रोटर हमने इसमें डाल दिया है मोटर के अंदर और रोटर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर हल्की सी चूड़ियों पर ग्रीस लगानी है ताकि अगली बार जब मोटर खुले तो आसानी से खुल जाए। इससे क्या होता है कि इसमें जंग नहीं पकड़ती है। और इस तरीके से ये पीछे का ढक्कन जो है मतलब चूड़ी से कस देना है। अभी जितना कसता है उतना कस दे, लास्ट में मैं आपको बताऊंगा जब इसका पेच लगा लेंगे हम पीछे के तो किस तरीके से आप इसको टाइट करेंगे। तो यहाँ पर ये हमने कस दिया है। इसके बाद आपको थर्स प्लेट सेट करनी होती है। पहले तो ये ऊपर वाली जो रिंग होती है ये लगानी होती है और इस रिंग को लगाने के बाद इसमें एक लॉक होता है वो लगाना होता है। आप यहाँ देखें इसमें एक चाबी लगती है, चाबी लगकर ये प्लेट आपको सेट करनी है मोटी वाली। ये इस तरीके से आपकी सेट होगी, आप यहाँ देख सकते हैं। इसको हल्का सा ठोक लें और आगे से पकड़ लें, उसके बाद इस पर लॉक लगाना है आपको। ये लॉक आपका लग जाएगा। लॉक लगने के बाद दोस्तों इस पर थर्स प्लेट की जो ये टुकड़ी है, तिकोनी मतलब तिक, टुकड़ी बोलते हैं इनको, और ये थर्स प्लेट की जो ये प्लेट है इसको सेट करना है।
इसको पीछे की तरफ हम सेट करेंगे। आप यहाँ देख सकते हैं मैं इसको सेट करूँगा और सेट करने के बाद जो इसका पीछे का कवर है उसको हम कस देंगे। आप यहाँ देखें थर्स प्लेट हमने लगा दी और उसके बाद ये जो पेच के जो सेंटर है उसके हिसाब से आप इसको लगाएं और हल्का सा ठोक कर इसके पेच कस दें। आप यहाँ देख सकते हैं मैंने लगा दिया है। इसके बाद हम इसके पेच कसेंगे और पेच को टाइट कस दें तीनों पेचों को बराबर। और उसके बाद आपको क्या करना है, तीनों पेच जब इसके कस जाएंगे, अभी हम यहाँ पर लगा लेते हैं। अगर आपके हल्के फुल्के इधर उधर रहते हैं तो पेचकस की मदद से आप इनको सुराख जो है इसके सेंटर में कर लीजिए और इनको चाबी से बराबर कस दीजिए। इसके बाद ये कंप्लीट आपका पीछे का हिस्सा हो जाएगा। अभी हम इसके तीनों पेच लगाकर टाइट कर देते हैं। आप यहाँ देख सकते हैं एलन की नट हैं दोस्तों, ये एलन की नट लगाने चाहिए स्टील वाले, क्योंकि जब अगली बार खुलेगी मोटर तो आसानी से खुल जाती है। अगर आप इसमें लोहे के अगर पेच मिस हो जाते हैं तो लोहे के पेच इसमें ना लगाएं, स्टील के ही लगाएं, खोलने में परेशानी आपको नहीं आएगी। तो यहाँ पर ये टाइट हमने कर दिए हैं। और टाइट करने के बाद दोस्तों मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इसको, जो ये हमने कवर कसा है चूड़ी से, तो यहाँ पर इसको इस तरीके से कसें और इस पर मतलब पकड़कर इस तरीके से हल्की हल्की हथौड़ी की चोट मारे। हथौड़ी की चोट मारेंगे तो क्या है कि बिल्कुल टाइट हो जाएगी। तो ये पीछे का हिस्सा इसका कंप्लीट हो गया है। अब हमें क्या करना है, इसमें जो कट था तार में उस कट को हम कवर कर देंगे अच्छे तरीके से और इस पर डबल टेप मार देंगे कच्ची रबड़ की और पीवीसी वाली। और फिर अब हम इसमें क्या है कि मोटर में पानी भरेंगे और पानी भरकर इसका ऊपर का कवर भी हम लगाएंगे। तो यहाँ पर जो इसका ऊपर का कवर है इसमें सील लगेंगी, इसमें डबल सील लगती हैं, एक नीचे लगी हुई है, एक ये लगा रहा हूँ मैं, और इसके अलावा एक सील और है जो उसकी पुरानी है, मैं इसके ऊपर लगाऊंगा उसको। तो उससे क्या होता है कि इस पर मतलब जो डबल सील होती है तो क्या डस्ट वगैरह इसके अंदर नहीं जाएगी, जिससे बुश की लाइफ ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर हमने मोटर में पानी भर दिया है, मैं आपको चलाकर भी दिखाऊंगा इसको। तो आप यहाँ देख सकते हैं मोटर में हमने पानी भर दिया है और इसका ऊपर का जो कवर है उसको हम लगाएंगे। ऊपर का कवर आपको इसमें इस तरीके से लगाना है जो इसकी वायर में जो बैंड वगैरह ना हो, आप सीधा देख लें उसको। और इस पर भी हल्का सा ग्रीस लगा देना है आपको किनारे पे। और उसके बाद आपको इसके जो सेंटर हैं पेचों के, उनका विशेष ध्यान रखना है। अगर ठुक जाता है तो फिर वापस से आपको निकालना होगा। पेचों के सेंटर का ध्यान रखें, हल्का सा इसमें कस लें आप हल्का सा, और उसके बाद इस पर हथौड़ी की चोट मारें। और चोट मारने के बाद मतलब इसे पेच अटक जाएं तो फिर चोट मारने के बाद फिर तीनों पेचों को टाइट कर दें। तो आपने यहाँ पर जब हल्की हल्की सी चोट मारेंगे और तीनों पेचों को टाइट कर देंगे और फिर आप हाथ से मोटर को घुमा कर देखें, मोटर आपकी फ्री घूमनी चाहिए। अगर टाइट घूम रही है तो कोई प्रॉब्लम है, वो चेक करें क्या प्रॉब्लम है।
अब हम आपको मोटर चलाकर दिखाएंगे। यहाँ पर मैंने दो कैपेसिटर लिए हैं छत्तीस छत्तीस एम एफ डी के, और इसमें और भी कैपेसिटर होता है जिसकी वजह से एम्पियर कम ज़्यादा हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने दो कैपेसिटर से चलाई है, लगभग तेरह एम्पियर ये ले रही है। और जब हम इसको और कैपेसिटर इसमें बढ़ाएंगे तो इसके एम्पियर कम हो जाएंगे, लगभग हो सकता है दस एम्पियर हो जाएं, बारह हो जाएं, और लोड पे थोड़े से एम्पियर ज़्यादा देगी बस।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, मैंने आपको इस मोटर के कंप्लीट बुश सेट करके बताए। अगर आप इन नियमों को फॉलो करेंगे और इस तरीके से बुश इसके बनवाते हैं तो आपके बुश कभी जल्दी ख़राब नहीं होंगे। इसमें ये सावधानी आपको बरतनी होती है जो मैंने आपको बताई। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ ऑल नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक तुरंत पहुंच पाए और आपसे कोई भी यूजफुल जानकारी मिस ना हो। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।